हेलो दोस्तों, मैं ऋषि आनंद आप लोगों का स्वागत करता हूँ question of the day वाले सीरीज़ में। और इस सीरीज़ में आपको आज मैं सवाल जो लेने वाला हूँ मेंसुरेशन का लेने वाला, प्लेन का लेने वाला हूँ, टू डी का लेने वाला सवाल, ठीक है। और जो सवाल होगा वो ssc cgl के एग्जामिनेशन में, सीजीएल के मेंस में पूछा गया है, ठीक है। किसमें पूछा गया? मेंस के एग्जामिनेशन में पूछा गया ये सवाल है, ठीक है। काफ़ी अच्छा सवाल है, कंसेप्चुअल सवाल है। तो आइए देखते हैं सवाल को कैसे सॉल्व करना और सवाल क्या है, ठीक है। तो दोस्तों अगर अब तक आप मेरे Telegram channel पर नहीं जुड़े हो मेरे साथ, तो आप ये लिंक क्लिक करके, जो कि आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप मेरे साथ जुड़ सकते हो, जिससे आपको नोटिफिकेशन हर वीडियोस की मिल जाया करेगी, ठीक है। साथ साथ ये व्हाट्सएप का लिंक है, ये आपको फेसबुक का लिंक है और ये आपका यूट्यूब का लिंक है। ये तीनों लिंक जो है ना आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ से डायरेक्ट क्लिक करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हो, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं, सवाल देखते हैं। तो दोस्तों सवाल आपके स्क्रीन पर है। सवाल क्या है? आ, ये सवाल ना काफ़ी अच्छा सवाल है और मैं आपसे यही गुजारिश करूंगा कि आप इसको पहले खुद से सॉल्व करने की कोशिश करना, फिर जाके आप मेरा सॉल्यूशन देखना, ठीक है। तो देखो सवाल में क्या बोला जा रहा है, in the given figure A B A E E F F G and G B are semi circles. A B is equal to 56 centimetre and A E is equal to E F is equal to F G is equal to G B. What is the area of the shaded region in centimetre square? ठीक है, देखिए इस सवाल में क्या बोल रहा है ना कि हमारे पास जो गिवन फिगर है उसमें ए ई और देखिए ए बी, पहले ए बी बोला गया, फिर ए ई, ई एफ, एफ जी और फिर उसके बाद कौन सा आपका जी बी, ये सभी क्या आपके सेमी सर्कल है। आपको देख पा रहे होंगे एक सेमी सर्कल ये है, फिर ये सॉरी ये एक पूरा जो बड़ा सा जो सेमी सर्कल है ये एक सेमी सर्कल है, फिर उसके बाद ये वाला है, फिर ये है, फिर ये है, फिर ये है, ठीक है। अब उसके बाद क्या बोल रहे हैं, A E is equal to E F, A E जो है वो ई एफ के बराबर है, ई एफ जो है एफ जी के बराबर है और एफ जी जो है आपको जी बी के बराबर है, ठीक है। और हमसे ये जो शेडेड पोर्शन है ना, ये बड़ा वाला जो सर्कल है उसका एरिया हमसे पूछा गया, ठीक है। समझ पा रहे इस सवाल को, ठीक है। अच्छा, A B is equal to fifty six दे रखा गया, मतलब क्या है कि जो हमारे पास बड़ा वाला जो सेमी सर्कल है ना उसका डायमीटर कितना है आपको 56 सेंटीमीटर है, कितना है 56 सेंटीमीटर है, ठीक है। पहले खुद से सवाल को सॉल्व करने की कोशिश कीजिएगा, फिर इसके बाद इसका सॉल्यूशन देखिएगा, ठीक है। देख लेते हैं सॉल्यूशन क्या है इसका। A B is equal to कितना आपको 56 सेंटीमीटर है, कितना 56 सेंटीमीटर है, ठीक है। अब देखिए एक चीज और बोला गया कि A E is equal to E F is equal to क्या आपको F G is equal to क्या आपको जी बी, ठीक है। ये सभी क्या है बराबर है, तो जब सभी बराबर है तो कितने एक दो तीन चार, चार भाग में, मतलब 56 को कितने भाग में बांटना हमको, चार भाग में बांटना। तो चार भाग में बांटेंगे तो ये कितने बराबर हो जाए आपको 14 सेंटीमीटर। मतलब जितने भी छोटे छोटे सेमी सर्कल्स हैं उनका डायमीटर कितना हो जाएगा आपको 14 सेंटीमीटर हो जाएगा, ठीक है। चलिए ठीक है, यहाँ तक तो क्लियर हो गया होगा। अब देखिए अब हमसे यहाँ जो पूछा जा रहा है वो इस शेडेड रीजन का पूछा जा रहा है, ठीक है, ये वाले सर्कल का एरिया पूछा जा रहा है, ठीक है। तो हम इसका एरिया तभी निकाल सकते हैं क्योंकि सर्कल का एरिया कितने के बराबर होता है, पाई आर स्क्वायर के बराबर होता है। तो पाई आर स्क्वायर के लिए हम लोगों को सबसे पहले क्या जानना होगा, इसका रेडियस जानना होगा। अगर हम रेडियस जान जाते हैं तो हमारा क्या निकल जाएगा, यहाँ से इसका एरिया निकल जाएगा। क्लियर है बात, समझ रहे हैं मेरी बात को, ठीक है। अगर मैं बोलूं कि यहाँ पे समहाउ इसका सर्कल का क्या आपको सेंटर है, ठीक है, अच्छा ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। अब मैं अगर यहाँ सर अगर इसको जोड़ता हूँ तो ये भी जो है इस सेमी सर्कल का सेंटर पे ही जाएगा, ठीक है, यहाँ पे आके करेगा एफ के पास, ठीक है, एफ के पास आ गया। ये भी ऊपर की तरफ अगर मैं इसको एक्सटेंड कर देता हूँ तो ये भी कुछ इस तरीके से आ जाएगा, ठीक है, यहाँ पर क्या आपको सेंटर है, ठीक है। अगर मैं बोलूँ इसका रेडियस कितना आर है, कितना है आर है, तो ये आर है तो ये भी कितना होगा, आर होगा, ठीक है। अच्छा ये वाले प्लेस को अगर मैं कोई नाम दे देता हूँ, देखो ए हो गया, बी हो गया, सी नहीं है, तो एक काम करते हैं इसको सी यहाँ पे लिख लेते हैं और इसको क्या बोल देते हैं हम लोग, डी। इस पॉइंट का नाम क्या आपको डी है, ठीक है। अच्छा सी एफ, सी एफ कितने के बराबर हो जाएगा, सी एफ, सी एफ अगर मैं बोलूं तो सी एफ कितने के बराबर हो जाएगा, यहाँ पे बोल सकते हैं एक तो आर ये है, दूसरा आर ये है, इसको कितना लिख लूंगा मैं, टू आर लिख लूंगा, अब प्लस कितना हो जाएगा आपका डी एफ, ठीक है। C F is equal to कितना आपको two R plus D F है। क्लियर है यहाँ तक, समझ गए इस चीज को। अच्छा अगर मैं डी एफ के जगह पे, डी एफ के जगह पे अगर मैं बोलूं C F is equal to two R plus A, ठीक है, since D F is equal to A, D F कितने के बराबर है, ए के बराबर, मैंने मान लिया है, ठीक है, D F is equal to A, तो यहाँ पर मैंने ए ले लिया। C F is equal to क्या ले लिया, C F is equal to कितना हो गया, टू आर प्लस ए हो गया, ठीक है। अब एक काम करते हैं, यहां से लेके इसको जोड़ देते हैं, ठीक है, इसको क्या कर दिया हमने, एक लाइन ऐसे ही करके, एक लाइन समझ के, एक डॉटेड लाइन से इसको क्या कर दिया, जोड़ दिया, ठीक है। उसी तरीके से इस सेंटर से इसके सेंटर से इसके सेंटर को जोड़ देते हैं, ठीक है। हमको क्या चाहिए, आर का वैल्यू चाहिए, बड़े वाले आर का वैल्यू चाहिए, बस वही हम यहाँ पे निकालने की कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। अच्छा ए एफ कितने के बराबर हो जाएगा, ए एफ अगर मैं ए एफ निकालना चाहूँ तो कितने के बराबर हो जाएगा, ए ई कितना है, चौदह है, ए ई चौदह है तो ए एफ कितना हो जाएगा आपको, अट्ठाईस हो जाएगा, अट्ठाईस सेंटीमीटर हो जाएगा एफ, ठीक है। उसी तरीके से सी एफ, सी एफ कितने के बराबर हो जाएगा, सी एफ भी तो रेडियस है, सी एफ कितने के बराबर हो जाएगा आपको, अट्ठाईस के बराबर हो जाएगा। सी एफ भी कितने के बराबर हो जाएगा आपका, अट्ठाईस के बराबर हो जाएगा। क्लियर है यहाँ तक, समझ गए मेरी बात को। सी एफ भी कितना हो जाएगा आपको, अट्ठाईस के बराबर है, मतलब ये कितने के बराबर है आपको, ट्वेंटी एट के बराबर है, ट्वेंटी एट सेंटीमीटर के बराबर है सी एफ। क्लियर है यहाँ तक, ठीक है। चलिए अब एक चीज मैं यहाँ से काम करता हूँ कि अगर मैं बोलूँ ये जो सेंटर है यहाँ पर, इसको भी कुछ नाम दे देते, पी नाम दे देते, इसको पी नाम दे दिया मैंने। तो यहाँ पर मैं एक चीज बोल सकता हूँ कि पी एफ का स्क्वायर, पी एफ का स्क्वायर प्लस, मैं इस ट्रायंगल में ले रहा हूँ पी एफ ओ में, तो यहाँ पे मैं पी एफ का स्क्वायर प्लस ओ एफ का स्क्वायर इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, ओ पी का स्क्वायर हो जाएगा। कितना हो जाएगा यहाँ से, ओ पी का स्क्वायर हो जाएगा, हो जाएगा ना। अच्छा पी एफ कितना हो जाएगा, ई एफ कितना आपको फोर्टीन है ना, फोर्टीन का आधा हो जाएगा ना, तो यहाँ पे बोल सकते हो ये सेवन का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। ओ एफ, ओ एफ कितना हो जाएगा आपका, ओ एफ हो जाएगा आर प्लस, देखिए आर प्लस कितना हो जाएगा, ए हो जाएगा, आर प्लस कितना हो जाएगा, आर प्लस ए हो जाएगा, ठीक है। O P square, O P square पे ध्यान दीजिएगा, ओ पी कितना हो जाएगा, ओ पी देखिए यहां से लेके यहां तक इस पॉइंट तक ये कितनी वैल्यू होगी इसकी, आर होगी, और उसके बाद यहाँ पे इसका कितना हो जाएगा आपका, सेवन हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ सेवन प्लस आर, ठीक है, समझ रहे हैं मेरी बात को। यहाँ पर कितना हो जाएगा, ये फोर्टीन और नाइन हो जाएगा, इसको भी तोड़ देते हैं, ये कितना हो जाएगा, आर का स्क्वायर प्लस ए का स्क्वायर प्लस में कितना हो जाएगा, टू आर ए। क्लियर है। यहाँ पर इसको भी चलो तोड़ लेते हैं, ये हो जाएगा आपको, ऐसे लिख लेते हैं फोर्टी नाइन प्लस आर का स्क्वायर प्लस कितना हो जाएगा, चौदह आर हो जाएगा ना, चौदह। ये forty nine forty nine cancel out हो गया, आर स्क्वायर आर स्क्वायर भी कैंसिल आउट हो गया, ठीक है। आर स्क्वायर आर स्क्वायर भी कितना हो गया, कैंसिल आउट हो गया। क्लियर है यहाँ तक। अब यहाँ जो बच गया ये fourteen R is equal to कितना बच गया आपको, यहाँ से अगर मैं ए कॉमन आउट ले लूं तो ए प्लस कितना बच गया आपको, टू आर बच गया। ए प्लस कितना बच गया, टू आर बच गया। तो A plus two R, A plus two R कितने के बराबर है, अट्ठाईस के बराबर है ना। तो यहाँ पर लिख सकते हैं अट्ठाईस, तो यहाँ पर मैं बोल सकता हूँ कि fourteen R is equal to A into twenty eight लिख सकते हैं यहाँ से। टू आर प्लस ए कितना, अट्ठाईस के बराबर है, तो यहाँ पे टू आर प्लस ए ही है, तो यहाँ पे अट्ठाईस के बराबर हो जाएगा ये। तो आर बटे में ए कितना रेशियो आ जाएगा, आर बटे में ए का ये हो जाएगा टू बटे में वन। तो यहाँ से मैं बोल सकता हूँ कि आर इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, टू ए हो जाएगा। आर इज इक्वल टू कितना हो गया, टू ए हो गया। तो यहाँ से चलो निकाल लेते, टू ए हो गया तो, तो यहाँ से कितना हो जाएगा ये, आ, इसमें पुट कर लेते टू आर plus A is equal to कितना आपको अट्ठाईस है ना, तो यहाँ से ए बराबर कितना हो जाएगा, आर के जगह पे मैंने टू ए पुट किया तो फोर ए फाइव ए, तो ये हो जाएगा अट्ठाईस बटे में five, A is equal to कितना आ जाएगा अट्ठाईस बटे में फाइव आ जाएगा। क्लियर है। लेकिन मुझे निकालना क्या है, मुझे आर की वैल्यू निकालनी है। जब ए की वैल्यू मेरे पास आ गई है तो मैं यहाँ से आर की वैल्यू निकाल सकता हूँ ना, तो आर बराबर कितना हो जाएगा, आर बराबर हो जाएगा टू इंटू अट्ठाईस बटे में पाँच, तो ये कितना हो जाएगा आपको फिफ्टी सिक्स बटे में पाँच हो जाएगा। आर इज इक्वल टू कितना हो जाएगा फिफ्टी सिक्स बटे में पाँच। बस अब मुझे क्या करना है, एरिया निकालना है, तो एरिया ऑफ सर्कल क्या होता है, सर्कल ही है ना, पाई आर स्क्वायर होता है। पाई की जगह मैंने क्या लिख देना, बाईस बटे में सात, आर स्क्वायर की जगह पे क्या लिखो फिफ्टी सिक्स बटे में पाँच इंटू फिफ्टी सिक्स बटे में क्या लिखोगे पाँच, ये कितना हो जाएगा सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स हो जाएगा। इसको पूरा आप सॉल्व करना है, इसको पूरा सॉल्व करो तो यहाँ पे जवाब आ जाएगा three ninety four point two four centimetre square. ठीक है, तो दोस्तों इस सवाल का उत्तर क्या हो जाएगा three ninety four point two four centimetre square. तो कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा हमारा, चौथा ऑप्शन क्या हो जाएगा यहाँ से करेक्ट हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। ठीक है, तो दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा, ये सवाल कैसा लगा, प्लीज़ आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर आपको पसंद आता है तो प्लीज़ यार इसको लाइक ज़रूर करना और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर जरूर करना। और अगर आप इस चैनल पर नए थे तो प्लीज़ यार इसको सब्सक्राइब भी जरूर करना। ऐसे ही अच्छे अच्छे वीडियोज़ मैं आपको प्रोवाइड करता रहूँगा। ठीक है, तो एट लास्ट दोस्तों thank you so much for watching my video and best of luck for your future.